नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Bhakti Nagri में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे पितृपक्ष के दौरान कौवे को आदर के साथ क्यों खिलाया जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार पितृपक्ष यानी श्राद्ध के दौरान पंद्रह दिन तक कौवे को काफ़ी सम्मान के साथ देखा जाता है। मान्यता है कि कौवा और पीपल का पेड़ पूर्वजों का प्रतीक होते हैं। श्राद्ध के दौरान उन्हें जो कुछ भी अर्पण किया जाता है वह पूर्वजों तक पहुंचता है। इससे पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। इसीलिए श्राद्ध के इन पंद्रह दिनों तक कौवे को मेहमान माना जाता है। कौवा यम का प्रतीक है, मृत्यु का वाहन है, जो पुराणों में शुभ अशुभ का संकेत देने वाला बताया गया है। इस कारण से पितृपक्ष में श्राद्ध का एक भाग कौवे को भी दिया जाता है। कौवे को पितरों का स्वरूप भी माना जाता है। श्राद्ध पक्ष में कौवे का बड़ा ही महत्व है। श्राद्ध पक्ष में कौवा यदि आपके हाथों दिया गया भोजन ग्रहण कर ले तो ऐसा माना जाता है कि पितरों की कृपा आपके ऊपर है, पूर्वज आपसे प्रसन्न हैं। इसके विपरीत यदि कौवा भोजन करने नहीं आए तो यह माना जाता है कि पितर आपसे नाराज हैं। मान्यता के अनुसार व्यक्ति मरकर सबसे पहले कौवा के रूप में जन्म लेता है और कौवा को खाना खिलाने से वह भोजन पितरों को मिलता है। इसका कारण यह है कि पुराने में पुराणों में कौवों को देवपुत्र माना गया है। इसके पीछे एक पौराणिक कथा जुड़ी है। इंद्र के पुत्र जयंत ने ही सबसे पहले कौवे का रूप धारण किया था। यह कथा त्रेता युग की है, जब भगवान श्री राम ने अवतार लिया और जयंत के ने कौवे का रूप धारण कर माता सीता के पैर में चोंच मारा था। तब भगवान श्री राम ने तिनके का बाण चलाकर जयंत की आंख फोड़ दी थी। जब उसने अपने किए की माफ़ी मांगी तब राम ने उसे यह वरदान दिया कि तुम्हें अर्पित किया गया भोजन पितरों को मिलेगा। तभी से श्राद्ध में कौवे को भोजन कराने की परंपरा चली आ रही है। यही कारण है कि श्राद्ध पक्ष में कौवे को ही भोजन कराया जाता है। इस समय में कौवा को ना तो मारा जाता है और ना ही किसी भी रूप में सताया जाता है। यदि कोई व्यक्ति ऐसा करता है तो उसे पितरों के श्राप के साथ-साथ अन्य देवी देवताओं के क्रोध का भी सामना करना पड़ता है। उन्हें जीवन में कभी भी किसी भी प्रकार की सुख शांति की प्राप्ति नहीं होती है। तो दोस्तों, हमारी दी हुई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए Bhakti nagri को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब के पास वाले घंटी को ऑल के साथ प्रेस कर ले ताकि मेरी आने वाली अगली वीडियो की जानकारी आपको मिल जाए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करें। मिलते हैं आपसे अपनी अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।